प्रधान मंत्री मेलोनी की पहली भारत यात्रा पर मैं उनका और उनके डिलिगेशन का भारत में हर दिख स्वागत करता हूँ पिछले वर्ष के चुनाओं में इटली के नागरीकों ने उन्हें प्रथम महिला एवं सबसे युवा प्रधान मत्रे के रुप में चुना इस आइतिहासिक उपलब्दी पर मैं उने सभी भारत वाज़्चों के और से बहुत बहुत बधाई और शुबकामनाई देता हूँ उनके कारभार संभालने के कुछ दिनों बाद ही बाली में G20 समीट के दौरान हमारी पहली बैटक होई थी फ्रेंट्स हमारी आज की चर्चा है बहुती सार्थक और बहुती उप्योगी रही इस वर्ष भारत और इटली अपने द्वीपक्षिय सम्मंधों की पचत्तर भी वर्जगांट मना रहे हैं और इस अवसर पर हमने भारत इटली साज़दारी को स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप का दरजा देने का निलने लिया है हमने अपने आर्थिक समंधों को और स्रद्रट करने पर जोड़ दिया हमारे मेक इन इंडिया और आत्मनिर भर भारत अभियान से भारत में निवेश के अपार अवसार खुल रहे हैं हमने renewable energy, green hydrogen, IT, semiconductors, telecom, space जैसे क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर विशेश जोड़ दिया भारत और इटली के बीच एक start-up bridge की स्थापना की गोषणा आज हम कर रहे हैं जिसका हम स्वागत करते हैं friends एक और छित्र है जो दोनों देश एक नया अध्याय शुरू कर रहे हैं और वो है रक्षा सहयोग का भारत में defense manufacturing sector में co-production and co-development के अफसर बन रहे हैं जो दोनों देशों के लिए लाबदायक हो सकते हैं हमने दोनों देशों की सेनाओं के बीच नियमित्रुप से joint exercise और training courses आयोजित करने का भी मिले नहीं लिया आतंकवाद और अलगावबाद के खिलाप लड़ाई में भारत और इटली कंदे से कंधा मिलाकर चल नहीं हैं हमने इस सहयोग को और मजबूत करने पर विस्तार पूर्वक चर्चा किये फ्रेंट्स भारत और इटली के बीच सदियों पुराने सांस्कृतिक और people to people समंद है हमने वर्तमान समय की आवस्ता का अनुवसार इन समंदों को एक नया स्वरूप और नई उर्जा देने पर विचार विमर्ष किया दोनों देशों के बीच Migration and Mobility Partnership Agreement पर चर्चा चल रही उस पर जो चल रही वारता का विशेश महत्वा है इस समझोते के सिग्र समापन से हमारे people to people रिष्टे और सद्रड होंगे हमने दोनों देशों के उच्च सिख्षा सम्थानों के बीच सहीयोग को बढ़ावा देने पर भी बल दिया भार अपर इटली के समंधों की पच्चतरवी वर्जगाट मनाने के लिए हमने एक एक्षन प्लान बनाने का निर्णे लिया इससे हम दोनों देशों की विविदता, इतिहास, साइन्स और टेक्नलोजी, इनोवेशन, स्पोर्ट्स और अन्य खेत्रों में उपलब्धियों को वैस्विक पट्रल पर सोकेस कर सकेंगे प्रेंट, कोविड महमारी और युक्रेन संगर से उत्पन, फूड, फ्यूवल और फर्टिलाइजर के क्रैसिस से सभी देश प्रभावित हुए है विकास इल देशों पर इनका विशेश रुप से नकारात्मक प्रभाव पड़ा है हमने इस बारे में अपनी साजा, चिन्ता, व्यक्त की इन समस्याओं के समासार के लिए हमने सयुक्त प्रयासों पर बल दिया भारत की G20 अध्यक्स्ता में भी हम इस विशे को प्राथिक्ता दे रहे हैं युक्रेन संगर्स के शुरुवात से ही भारत ने यस्पस्ट किया है कि इस विवात को केवल डायलोग और डिप्लोमसी के जरिये ही सुल्याया जा सकता है और भारत किसी भी सांती प्रक्रिया में योगदान देने के लिए पूर्ण रुप से तयार है हम इंडो-पैसिफिक में इटली की सक्रिय भागिदारी का भी स्वागत करते हैं यह बहुत खुशी की बात है कि इटली ने इंडो-पैसिफिक ओशन इनिशेटिव में शामिल होने का निर्णे लिया है इससे हम इंडो-पैसिफिक में अपना सहयोग बढ़ाने के लिए ठोस विशेओं की पहचान कर सकेंगे वैश्विक वास्तिक्ताओं को बहतर तरीके से दर्साने के लिए मल्टी-लेटरल इंस्टिटूशन में सुधार आवशक है हमने इस विशे पर भी विचार विमर्ष किया एक्सलेंसी आज शाम आप राइसिना डायलोग में चिपगेस के तौर पर शामिल होगी वहां आपका समोधन सुनने के लिए हम सभी बहुत उत्सुक हैं आपके इस भारत यात्रा और हमारी हुप्यों की चर्चा के लिए आपका आपके डेलिगेशन का बहुत बहुत धन्यवाद और यूर डेलिगेशन थैंक यू सर्व